हेलो बच्चों, आज हम टॉपिक लेके चल रहे हैं equations of motion, गति के समीकरण। इसको ग्राफ दो मेथड से प्रूफ करना होता है क्लास एलेवेंथ में। छोटे क्लासेस में तो नाइन टेंथ में तो केवल graph method है, आपके यहाँ graph method है और एक कैलकुलस मेथड है। क्योंकि कैलकुलस अभी आपने पढ़ी नहीं और अभी आप पढ़ेंगे भी नहीं, थोड़ा सा और अगली क्लास में इंटीग्रल है तो काफ़ी कुछ तो उसमें याद करना पड़ेगा। फिलहाल हम graph method लेके चल रहे हैं। देखिए graph method से कैसे हम इसको करेंगे। इस हेडिंग को डाल दीजिएगा, इसको रब करेंगे हम। देखिए जरा लैंग्वेज समझिएगा। ये जो लैंग्वेज हम लिखने जा रहे हैं, ये लैंग्वेज आपको फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों ही क्वेश्चंस के लिए सेम होगी। हमने मान लिया कि let a body is moving with velocity u, with velocity u। हमने माना कि कोई एक वस्तु है जो u वेग से चल रही है, उसको हिंदी में मैं बता रहा हूं। And after time t, and after time t, t समय बाद its velocity, its velocity becomes v। इसकी जो इस टी समय बाद इसका जो वेग है वो v हो जाता है और इसका प्रारंभिक वेग क्या है, u है, और t समय बाद ही होता है। इट्स डिस्प्लेसमेंट इज x, इसका जो विस्थापन है वो s है, s, एंड इट्स एक्सेलरेशन, इसका जो त्वरण है इज a। तो ये लैंग्वेज आपको सब में लिखनी है। हिंदी में बता देता हूं कि माना एक वस्तु है जो u वेग से चल रही है, t समय बाद उसका वेग v हो जाता है और वस्तु का विस्थापन s है वह वस्तु का त्वरण a है। ये लैंग्वेज आपको लगानी है, ठीक है। ये सब में लिखनी है, चाहे फर्स्ट इक्वेशन हो, चाहे सेकेंड इक्वेशन हो, चाहे थर्ड इक्वेशन हो। अब इसका ग्राफ कैसे बनेगा, उसके लिए ग्राफ आपको मालूम होना चाहिए, वेलोसिटी टाइम ग्राफ। देखिए ये मैं ग्राफ बना रहा हूं, ये टाइम एक्स एक्सिस है जो कि टाइम को रिप्रेजेंट करती है, और ये वाई एक्सिस है जो कि वेलोसिटी को रिप्रेजेंट करती है, ठीक है। ये टाइम जीरो हुआ और आपने जीरो टाइम पे बॉडी की जो वेलोसिटी है, जो वेग है, वो यू मान रखा है, तो आप कहां पर थे, आप ए पॉइंट पे थे और ये यू वेलोसिटी है। एक्चुअली ये जो ऊंचाई है ना वो यू है, और आगे चूंकि एक्सेलरेशन आप बता रहे हो यानी उसका वेग लगातार बढ़ रहा है, तो इस प्रकार से वेलोसिटी बढ़ती चली जा रही है। थोड़ी देर बाद आपने देखा कि बॉडी वी बी पॉइंट पे आ गई, कितने समय बाद, टी समय बाद, टी समय बाद इस पॉइंट का नाम दे दो सी, और उसका, उसकी वेलोसिटी कितनी हो गई, वी हो गई। ये वी तो यहां पर ये वी है, ये वी से मतलब नहीं है, तो वेलोसिटी एक्सिस है, ये फाइनल वेलोसिटी है, ये इनिशियल वेलोसिटी है। यहां से आप परपेंडिकुलर डालो डी, ठीक है। जरा समझिएगा, ग्राफ के बारे में आप जानते हैं कि ये जो ऊंचाई है वो u है, ये ऊंचाई v है, ये वाली ऊंचाई v है, ये वाली ऊंचाई u है। तो v से d तक क्या होगा, v माइनस u, यहां से लेकर के यहां तक, ये d पॉइंट है, ठीक है। तो ये तो ग्राफ हो गया। अब हम प्रूव करने जा रहे हैं फर्स्ट इक्वेशन। फर्स्ट इक्वेशन आपने पढ़ा है v is equal to u plus a t। तो इस इक्वेशन को कैसे प्रूव करेंगे, देखिए वेलोसिटी टाइम ग्राफ आप पढ़ चुके हैं, वहां पर बताया गया था कि जो लाइन का स्लोप होता है, जो प्रवणता होती है, वो क्या बताती है, वो बॉडी के एक्सेलरेशन को बताती है। तो पहले तो लैंग्वेज लिखेंगे आप, let body is moving with velocity u जो हमने लिखी थी। देखिए जब लिखेंगे the acceleration of the body, the acceleration of the body, वस्तु का त्वरण, वस्तु का त्वरण a is equal to क्या होगा, ए बी का slope, slope of A B, slope of A B, यानी ए बी की क्या हम लिखने जा रहे हैं, प्रवणता। स्लोप आप जानते हैं टेन थीटा होता है, अगर मैं इसको थीटा मान लेता तो टेन थीटा होता है perpendicular upon base, B D upon A D, B D upon A D. B D की लंबाई कितनी है, v माइनस यू, ग्राफ से क्लियर है, v माइनस यू, और ए डी की लंबाई कितनी है, यहां से यहां तक कितनी है, ये टी, यही तो है आपका ए डी, ये टी है अपान टी, ये ए हो गया। इसमें क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिएगा तो v minus u is equal to A T, तो v is equal to u plus A T. तो ये आपका फर्स्ट इक्वेशन हो गया with the help of graph. Graph की मदद से पहला समीकरण कैसे प्रूव किया जाता है, ग्राफ की आपको प्रोसेस अप्लाई करना है। अब आते हैं सेकंड इक्वेशन क्या होता है। देखिए सेकंड इक्वेशन क्या होता है, सेकंड इक्वेशन क्या होती है, S is equal to U T plus half A T square. जरा समझिएगा, आपने वेलोसिटी टाइम ग्राफ पढ़ा है, तो वेलोसिटी टाइम ग्राफ में आपको डिस्प्लेसमेंट कैसे निकालना होता था, जरा ग्राफ को पीछे पलटिएगा। हम इस ग्राफ का जो, अ, वीडियो है उसका लिंक हम दे देंगे, उसको अगर ना पढ़ा हो तो पढ़ लीजिएगा। हमने उसमें बताया है कि बॉडी जहाँ से जहाँ तक जाती है, यानी ए से बी तक जाती है, और टाइम एक्सिस, इसके बीच का एरिया निकाल लीजिए, ठीक है। तो जब आप डिस्प्लेसमेंट निकालेंगे बॉडी का, डिस्प्लेसमेंट लैंग्वेज जो पहले वाली सब में लिखनी है, डिस्प्लेसमेंट जिसको हिंदी में क्या कहते हैं, विस्थापन, एस बराबर, तो आपको इसका एरिया निकालना है O B C, sorry A B C O. इसका शेप कैसा है, तो अब कई बुक्स में आप देखोगे ये ट्रायंगल और ये रेक्टेंगल, ये त्रिभुज और ये चतुर्भुज या ये आयत, इसको जोड़ा गया है। लेकिन हम इसका शेप जानते हैं, ये ट्रेपेजियम बना हुआ है, ये दो पैरेलल साइड्स हैं और ये इनके बीच की दूरी है, तो ये किसके इक्वल होगा, एरिया ऑफ ट्रेपेजियम। क्या नाम है, A B C O, A B C O. Trapezium को हिंदी में समलंब कहते हैं। अब ट्रेपेजियम का एरिया क्या होता है, half into sum of parallel sides into distance between them, एक बटे दो इंटू समांतर रेखाओं का योगफल इंटू उनके बीच की दूरी, तो वन बाई टू। देखिए एक तो ये दो पैरेलल लाइंस हैं, तो आप लिखेंगे ए ओ प्लस बी सी, तो आएगा ए ओ प्लस बी सी और इंटू इनके बीच की दूरी है ये ओ सी, ओ सी लिख दो या ए डी लिख दो, कुछ भी लिख दीजिएगा। तो हाफ ए ओ कितना है यू, बी सी कितना है वी और ओ सी कितना है टी। अब प्रॉब्लम यह है आपको यहां पर वी नहीं लाना है, तो आप जानते हैं कि as v is equal to U plus A T, ये आपने पढ़ा है, तो v की जगह क्या रख दोगे, u plus A T. So S is equal to half u plus v को क्या लिखेंगे, u plus A T into T. अब इस ब्रैकेट को खोलते हैं, ग्राफ को तो रब नहीं कर सकते क्योंकि आगे इसका इस्तेमाल होगा। तो S is equal to half u plus u two u plus A T into T. अब देखो टू को अंदर ले जाओ, टी को अंदर ले जाओ, हाफ को अंदर ले जाओ, तो आएगा U T plus half A T square. ये आपका सेकेंड इक्वेशन है, ठीक है। तो ये तो सेकेंड इक्वेशन हो गया। अब आते हैं थर्ड इक्वेशन को। थर्ड इक्वेशन प्रूव करने जा रहे हैं। देखिए थर्ड इक्वेशन क्या होता है? V square is equal to U square plus two A S. फिर ध्यान से देखिए इसमें एस आ गया, तो फिर एस को आपको हटाना पड़ेगा, एक सेकेंड, फिर आपको एस को हटाना पड़ेगा। डिस्प्लेसमेंट क्या होता है अभी हमने बताया, इसका एरिया, तो ये तो वही लगेगा एस बराबर half area of trapezium A B C O. क्या होता है formula? One by two O A, अभी आप लिख चुके हैं, प्लस बी सी इंटू इनके बीच की दूरी ओ सी, हाफ ये है U plus V into T. अब जरा समझिएगा, थोड़ा सा सावधान, इक्वेशन नंबर वन डाल दो। देखिए यहां पर टी गायब है तो आपको टी को गायब करना पड़ेगा। देखिए बाय फर्स्ट इक्वेशन क्या होता है, v बराबर u plus ए टी, तो u को इधर ले आओ, v minus you बराबर ए टी, तो यहां से t का मान क्या निकलेगा, v minus u upon a। ये जो t की वैल्यू है इसको इक्वेशन नंबर वन में पुट कर दो, putting t in equation one, रखिए यहां पर t की वैल्यू। अब मैं डायग्राम रब कर देता हूं, देखिए तो आएगा s is equal to one by two u plus v into t का मान क्या निकला है, v minus u upon a, v minus u upon a। जरा ध्यान से देखिएगा, एक ब्रैकेट में है v minus u, एक में है v plus u, ये बन जाएगा v square minus u square upon two a. S हो गया, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो v square minus u square is equal to two A S, तो v square is equal to u square plus two A S. तो ये आपका थर्ड इक्वेशन है बाई हेल्प ऑफ ग्राफ। इसके बाद हम बात करेंगे अदर मेथड्स की, कैलकुलस मेथड्स की। Okay, thank you.